नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel Finyoedge में। mishtann foods mishtann foods का share का प्राइस अभी ट्रेड कर रहा है 15.10 पैसे में और कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है 1623 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो यहाँ पे mishtann foods के share में अगर देखेंगे तो कुछ दिन में एक जबरदस्त तेजी बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो अभी यहाँ पे share हो सकता है कि थोड़ा बहुत तेजी बना और mishtann foods में कुछ अपडेट्स आया है दोस्तों। तो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग समझेंगे दोस्तों mishtann foods के share को लेकर, mishtann foods में क्या चल रहा है, mishtann foods के कंपनी को लेकर। रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो पर पूरा बने रहिए, कहीं भी स्किप मत कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए share मार्केट से जुड़े कंटेंट पाने के लिए। सब्सक्राइब आपके लिए फ्री है, हमें बहुत सपोर्ट होता है। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। कंपनी का mishtann foods का जो मार्केट मार्केट कैपिटलाइजेशन है जो कि 1623 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। देखिए कंपनी का जो हाई प्राइस बनाया mishtann foods के share ने 52 वीक में, जो कि 26.40 पैसे का एक हाई प्राइस बनाया share ने। और वही दोस्तों बात करते हैं जो लो प्राइस बनाया 11.90 पैसे का। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी के जो मतलब 52 वीक के जो लो प्राइस है उससे एक share में अच्छा खासा तेजी बनाया, 11.90 पैसे का इसका लो प्राइस है 52 वीक का, उससे share में एक अच्छा खासा तेजी बनता हुआ देखने को मिला है। स्टॉक पी की बात करते हैं जो कि 4.69 इसका स्टॉक पी है। बुक वैल्यू की बात करते हैं 5.18 है। आर ओ सी 88.7% है। आर ओ ई 98.7% है दोस्तों। कंपनी का यहाँ पे देखते हैं mishtann foods का फिलहाल जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, जहाँ पे share जो है कुछ दिन में अगर देखते हैं, देखिए वन मंथ में देखते हैं mishtann foods के share को लेके वन मंथ में share में जो एक जबरदस्त तेजी बनाया बीच में, जैसे कि share का प्राइस जो है लगभग 16.67 पैसे के आसपास पहुंचा है वन मंथ में दोस्तों। कंपनी का अभी यहाँ पे देखते हैं mishtann foods का, जहां पे आप देख सकते हैं कंपनी जो है रिड्यूस डेप्ट, मतलब कंपनी जो यहाँ पे बहुत सारे डेप्ट जो है इसका रिड्यूस किया है। कंपनी अभी ऑलमोस्ट बोल सकते हैं कि mishtann foods जो है एक डेप्ट फ्री कंपनी है, जो कि बहुत ही, और यहाँ पे mishtann foods का जो बोल सकते हैं कि आप देख जो इसका सेल्स है पिछले 10 साल का सेल्स देखते हैं कंपनी का mishtann foods का, जो कि यहाँ पे अच्छा खासा इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो कंपनी ने डेप्ट रिड्यूस किया है, डेप्ट फ्री कंपनी है, सेल्स कंपनी का इंक्रीज हो रहा है। प्रमोटर होल्डिंग जो है पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो 1.51% प्रमोटर होल्डिंग्स यहाँ पे रिड्यूस किया है। Tax rate seems low, company has high debtors of 168 days. तो आप यहाँ पे mishtann foods में जो अपडेट्स आया है थोड़ा यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए कंपनी को लेके, mishtann foods को लेके जो इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मे बैंक सिक्योरिटी जो है, मे बैंक के पास कंपनी का mishtann foods का 1.06% स्टेक है। मे बैंक के पास, मतलब मे बैंक के पास जो है आप देख सकते हैं at present Maybank securities PT जो है है share holding of 1.06%। The said investors request the company for the visit of business facilities. तो ये इंफॉर्मेशन फिलहाल share किया गया है मिस्टर।
mishtann foods का फिलहाल यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है क्यू वन ट्वेंटी फाइव में कंपनी का देखते हैं जो सेल्स है 338 करोड़ से इंक्रीज होकर थ्री थ्री हंड्रेड एटी थ्री करोड़ हुआ है। कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 97 करोड़ से डाउन होके 73 करोड़ हुआ है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करते हैं mishtann foods का, जो कि 96 करोड़ से डाउन होके 72 करोड़ हुआ है। तो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है mishtann foods का दोस्तों क्यू वन ट्वेंटी फाइव में 94 करोड़ से डाउन होके 90, माफ कीजिए 94 करोड़ से डाउन होके 71 करोड़ हुआ है। तो क्यू वन ट्वेंटी फाइव में कंपनी का कुछ खास बिजनेस वगैरह नहीं हुआ है। कंपनी का सेल्स जो है, सेल्स इंक्रीज हुआ है, कंपनी का एक्सपेंसेस बढ़ गया है। क्यू वन ट्वेंटी फाइव में देखते हैं अगर कंपनी का सेल्स बढ़ गया है और यहाँ पे जो कंपनी का एक्सपेंसेस जो है वो बढ़ गया है। तो कंपनी के यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट डाउन हुआ, profit, before, profit before tax जो है डाउन हुआ, नेट प्रॉफिट जो है यहाँ पे कंपनी का डाउन हुआ है mishtann foods का। अभी यहाँ पे कंपनी को लेके थोड़ा देखते हैं, mishtann foods को लेके देखिए फिलहाल mishtann foods का देखते हैं कंपनी जो है अगेंस्ट, जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि न्यू प्लान जो है कुछ कंपनी के हैं, new plans company is planning to increase its business और presence on leading online grocery delivery platforms to further जो है बोल सकते हैं कि इसका जो बिजनेस है इसको इंक्रीज करने के लिए। तो कंपनी जो यहाँ पे फंड रेज कर रहा है, कंपनी का देखते हैं तो ऑनलाइन भी यहाँ पे कोशिश कर रहा है कि इसका बिजनेस को जो है बढ़ाया जाए ऑनलाइन आके। कंपनी जो यहाँ पे एक एग्रीमेंट भी साइन किया है बहुत पहले, जो कि प्रपोजल टू मैन्युफैक्चरिंग ऑफ जो बोल सकते हैं कि ग्रेन बेस्ड एथेनॉल है, तो इसको लेके तो ऐसे बहुत सारे जो है कंपनी के पास बोल सकते हैं कि ऐसे प्लान्स है और या फिर ऐसे प्रोजेक्ट्स है। एथेनॉल प्रोजेक्ट्स को जैसे कि बहुत पहले से ही चल रहा है एथेनॉल प्रोजेक्ट, जो कि कंपनी साइन जो एग्रीमेंट साइन किया है गुजरात गवर्नमेंट के साथ एथेनॉल प्रोजेक्ट्स को लेके, जो कि 1000 के एल पी डी प्रोजेक्ट है वुड कॉस्ट अराउंड 2250 लाख। तो अभी यहाँ पे कंपनी का देखते हैं जियोग्राफिकली ब्रेकअप देखते हैं कंपनी का रेवेन्यू जो है, रेवेन्यू का जो कि 99% कंपनी का जो है डोमेस्टिक इसका रेवेन्यू होता है और एक्सपोर्ट जो है 1% के आसपास होता है। देखिए mishtann foods जो है इसका प्रोडक्ट को देखते हैं तो mishtann foods जो है इसके प्रोडक्ट जो है इंडिया के बाहर भी ये सेल करता है। अब ये प्रोडक्ट्स को लेके mishtann foods का देखते हैं, जो कि इसके प्रोडक्ट्स में आप देख सकते हैं सॉल्ट है जो कि रेगुलर सॉल्ट है, क्रिस्टल सॉल्ट है, व्हीट है, पल्सेस है, बासमती राइस है, ये इसके प्रोडक्ट्स है। ब्रांड्स में basmati rice under the name of Pristino and जो स्नोफ्लेक इसका ब्रांड्स है, मतलब अलग-अलग ब्रांड में जो है कंपनी इसके प्रोडक्ट को सेल करता है। मैन्युफैक्चरिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की बात करते हैं mishtann foods का, जहाँ पे it is fully automated processing plant located in जो कि, अ, हिम्मतनगर गुजरात में है, with a capacity of 45 metric tons per hour.
Which is an end to end rice processing facility. तो गुजरात में इसके जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है, जो कि राइस का एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इन लोगों ने बनाया है। और company also has an integrated packaging and जो बोल सकते कि milling facility and 13 SKUs in its product portfolio and 15 super stockist. तो यहाँ पे कंपनी के पास जो एसक्यूज है, जो कि एक अच्छा खासा कंपनी के पास एसक्यूज है, तो फिलहाल बोल सकते हैं कि दोस्तों mishtann foods के share में जो यहाँ पे कंपनी को लेके देखने को मिल रहा है, कंपनी यहाँ पे मजबूत है, बिजनेस अच्छा खासा कर रहा है, इंडिया के बाहर भी इसके प्रोडक्ट जो है सेल करते हैं कुछ कंट्रीज में। कंपनी जो है बिजनेस यहाँ पे देख सकते हैं, packaging fast moving consumer goods है, जो कि basmati rice, wheat and marketing selling of pulses, salts and salts. Processing जो है इसका होता है, मतलब 15 सुपर स्टॉकिस्ट है, 10 स्टेट्स में इसका बिजनेस है, लगभग यहाँ पे 70,000 प्लस रिटेलर्स है, 70,000 प्लस रिटेलर्स बताया जा रहा है कि अभी mishtann foods का है। तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी का जो यहाँ पे बिजनेस है एक जबरदस्त यहाँ पे कर रहा है। mishtann foods का share जो है, देखिए अभी share का, जैसे कि share का प्राइस अगर देखते हैं दोस्तों, इसका 52 का भी हाई प्राइस आप देखते हैं जो कि 26.40 पैसे का है। तो 52 में भी बोल सकते हैं कि share ने जो है उतना ज्यादा एक टारगेट प्राइस नहीं रखना चाहिए फिलहाल mishtann foods के share में। 25-26 रुपए के आसपास इसने एक हाई प्राइस बनाया 52 वीक का। share का प्राइस ट्रेड कर रहा है अभी 15.10 पैसे में। तो यहाँ पे अगर फिलहाल हमें लगता है कि कोई अगर share खरीदता है तो बहुत एक छोटा मोटा टारगेट प्राइस रखना चाहिए, बहुत ज्यादा टारगेट प्राइस फिलहाल mishtann foods के share में नहीं रखना चाहिए, ऐसा हमें लगता है। और यहाँ पे हो सकता है कि दोस्तों बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स रहेगा जिन लोगों ने थोड़ा ज्यादा प्राइस में mishtann foods के share में खरीदारी करके रखा है। तो किसी ने अगर ज्यादा प्राइस में खरीदारी करके रखा है, थोड़ा सा यहाँ पे होल्ड करना चाहिए, यहाँ पे ध्यान देना चाहिए कि share का प्राइस जो है लगभग 15.10 पैसे के आसपास चल रहा है। तो यहाँ से जो एक छोटा मोटा टारगेट प्राइस रखना चाहिए, बहुत ज्यादा एक टारगेट प्राइस फिलहाल mishtann foods के share में नहीं रखना चाहिए। कंपनी यहाँ पे अच्छा है, इसका जो है डेप्ट है उसने इससे रिड्यूस किया है डेप्ट, एक डेप्ट फ्री कंपनी है mishtann foods, तो बोल सकते हैं कि ओवरऑल जो कंपनी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है। आपको कैसा लगता है दोस्तों mishtann foods का share, जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। उम्मीद है जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड share जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर।